दोस्तों अगर आपने बेसिक कंप्यूटर का कोर्स किया हुआ है, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज आपके पास है, लेकिन अभी तक आपने किसी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई नहीं किया, क्योंकि आपके मन में काफ़ी सारे कंफ्यूजन रहते हैं भी एक Computer Operator को ऑफिस वर्क में क्या-क्या वर्क करना पड़ता है, एक्सेल में किस टाइप की वर्किंग करनी पड़ती है, कौन-कौन से फॉर्मूले यूज करने पड़ते हैं, काफ़ी सारे कंफ्यूजन आपके माइंड में रहते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक Computer Operator हो, बिल्कुल फ्रेशर हो, तो आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे बेसिक फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा जो आपको आने ही चाहिए। क्योंकि दोस्तों ये जो आज हम जिस बेसिक फॉर्मूले के बारे में हम बात करने वाले हैं, उन फॉर्मूलों का यूज छोटे से छोटे ऑफिस में भी यूज होता है। बड़े ऑफिस में तो होता ही है, वहां पर कुछ एडवांस लेवल के फॉर्मूले भी यूज किए जाते हैं, वो भी आपको बताए जाएंगे। लेकिन हम बात करें बिल्कुल एक छोटे स्केल की बात करें भी छोटे स्केल के ऑफिस के अंदर भी आपको कौन-कौन से बेसिक फॉर्मूले आपको आने चाहिए और कौन से वहां पर यूज होते हैं। तो दोस्तों आज उन बेसिक फॉर्मूले के बारे में हम बात करेंगे और प्रैक्टिकल तरीके से ये सीखेंगे भी उन फॉर्मूलों का यूज हम एक्सेल में किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है एक Computer Operator के लिए बहुत ही जरूरी है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों अगर हम बात करें बेसिक फॉर्मूलों की, तो बेसिक फॉर्मूलों में सबसे पहले जो फॉर्मूले आते हैं वो जो नॉर्मल हो गए, जोड़ करना, घटाव करना, गुणा करना, भाग करना, यानी कि एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, डिवाइडेशन हो गया। उसके बाद में आपको जो आपके पास टेबल होती है उस पर आपको फिल्टर लगाना आना चाहिए। उसके बाद आपको एवरेज भी निकालनी आनी चाहिए, वी लुकअप का फॉर्मूला भी आपको आना चाहिए, और उसके बाद में नॉर्मली बेसिक Pivot Table और Pivot Chart के बारे में। तो दोस्तों अगर आप एक्सेल के बिल्कुल ही शुरुआत को आप सीखना चाहते हो, बिल्कुल आप एक्सेल को ज़्यादा जानकारी आपको नहीं है, तो इस वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना। आपको स्टार्टिंग में जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि अगर आपको बेसिक फॉर्मूलों के बारे में जानकारी नहीं होगी तो आपको जो एडवांस लेवल के जो फॉर्मूले होते हैं उनको समझना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो इसलिए सबसे पहले हम बेसिक फॉर्मूलों को सीखते हैं। तो दोस्तों अगर हमारे से जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक चार्ट ये बनाया हुआ है और इस चार्ट में मैंने कुछ रिकॉर्ड भी यहाँ पे लिया हुआ है। आप देख रहे हो मैंने एक हेडिंग यहाँ पे ली हुई है, सेल्समैन है, डिपार्टमेंट है, सेल 2019 की है, सेल 2020 की है और उनकी टोटल टर्नओवर है। अब यहाँ पर ये सेल्समैन की लिस्ट है, उसके बाद में इनके अलग अलग डिपार्टमेंट है। इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट कोई वर्क करता है, कोई फर्नीचर के डिपार्टमेंट में वर्क करता है, कोई ऑटोमोबाइल्स में करता है। तो इस तरीके से इनकी इन्होंने एम्प्लॉय ने 2019 में दो दस हज़ार रुपये की सेल करी है, 2020 में उन्होंने बीस हज़ार रुपये की सेल करी है, तो टोटल तीस हज़ार रुपये की सेल होगी। तो ये कुछ इस तरीके का मैंने एक सिंपल सा एक चार्ट बनाया हुआ है। अब दोस्तों अगर आपको ये कोई बहुत बोल दी जाए भी आपकी 2019 में टोटल सेल कितनी हुई है उसका टोटल हमें करके बताओ, तो दोस्तों आप देख रहे हो ये हमारे पास जो चार्ट आ रहा है ये 2019 का है। अब इसका टोटल हमें लगाना है यहाँ पर।
अब टोटल लगाने के लिए दोस्तों आपके पास कई फॉर्मूले आपको मैं बताऊंगा, कई तरीके बताऊंगा टोटल लगाने के लिए। पहला टोटल दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के लिए आप सबसे पहले जो फर्स्ट आपका जो सेल है उसको सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद में ड्रैग करते हुए यहाँ तक इसको नीचे ले आएंगे। उसके बाद में आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा ऑटो सम का, आप ऑटो सम पर क्लिक कर दीजिए तो इनका टोटल लगकर यहाँ आ जाएगा। आप देख रहे हो इनका टोटल यहाँ आ गया दो लाख बासठ हजार छह सौ छह का। उसके बाद में इसी तरीके से हमें 2020 की सेल का टोटल लगाने के लिए बोल दिया जाए तो हम जो अभी फॉर्मूला यूज किया इसका फॉर्मूला यूज नहीं किया, इसका एक अलग तरीके से यूज करेंगे। हम टाइप करेंगे, अगर मैनुअल रूप से अगर आपको फॉर्मूला यूज करना है तो इक्वल का निशान दबाएंगे और टाइप हम करेंगे एस यू एम, और जैसे हम टाइप करेंगे उसके बाद में यहाँ से हम ब्रैकेट ओपन करेंगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे तो उसके बाद में हमारे से यहाँ पर ये एक रेंज पूछ रहा है सेल की, भी आपको कौन सी रेंज से लेके कहाँ तक का टोटल लगाना है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले रेंज देखनी आनी चाहिए। रेंज का मतलब हो गया अभी ई तो ये आपका कॉलम है और उसके बाद में ये यहाँ से टोटल लगाना है इसका, तो इसका मतलब हो गया ई और फोर, ई फोर की ये सेल का रेंज हो गया। अब ई फोर से लेके और हमें लगाना है ई बारह तक का, तो हम यहाँ से ई फोर तो हमने लिख ही दिया। उसके बाद में हम सेमीकोलन निशान लगा के और यहाँ पर हम टाइप करेंगे ई बारह। इस तरीके से ये हम ई फोर से लेके ई बारह तक का टोटल एंटर प्रेस करेंगे तो इसका टोटल यहाँ पर आ जाएगा। या फिर आप बराबर लिखो, सम लिखो और ब्रैकेट ओपन करो और उसके बाद में यहाँ से माउस से पकड़ के इसकी सेल रेंज यहाँ पर लगा दो जहाँ तक आपको टोटल चाहिए। तो आप देख रहे हो सेल की जैसे आपने सेलेक्ट किया तो ई फोर से लेके ई बारह तक ऑटोमेटिक रेंज यहाँ पर आ जाएगी। एंटर प्रेस करेंगे तो अभी इसका टोटल लग जाएगा। तो इस तरीके से हम अलग अलग फॉर्मूलों के तरीके से, ऑटोसम के तरीके से, मैनुअली फॉर्मूले को लिख के भी हम इसका टोटल लगा सकते हैं। तो, तो ये तो था प्लस करने का। अब ये तो था दोस्तों अगर आपके पास एक सीक्वेंस में यानी कि एक ही कॉलम के अंदर सारे डाटा है उसका टोटल लगा दिया। अब मान लीजिए आपके पास अलग अलग कॉलम में डाटा पड़े हों, अलग अलग कॉलम का मतलब, अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे कुछ रकम यहाँ पर लिखी हुई है, कुछ रकम यहाँ पर भी लिखी हुई है, यहाँ पर भी लिख दी, और उसके बाद में यहाँ पर भी लिखी हुई है, यहाँ पर भी लिखी हुई है, कुछ भी डाटा हो सकता है आपके पास में। इसके बाद में जैसे यहाँ पे हमने लिख दिया, ये भी लिख दिया। अब जैसे इस तरीके से ये डाटा अलग अलग कॉलम में पड़ा है और आपको बोल दिया जाए इसका जो टोटल आपको इस सेल में लगाना है, तो कोई दिक्कत नहीं है। कैसे लगाएंगे, इक्वल का निशान दबाइए, आप टाइप कर दीजिए सम एस यू एम और ब्रैकेट को ओपन कर दीजिए। उसके बाद में आप सबसे पहले इसका कॉलम का किसी का शुरुआत कहीं से भी कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे मैं शुरुआत कर रहा हूँ यहाँ से, उसके बाद आप कोमा लगा दीजिए, उसके बाद फिर इन दोनों को सिलेक्ट कर लीजिए, फिर कोमा लगा दीजिए और फिर इसके बाद में इनको सिलेक्ट कर लीजिए, एंटर प्रेस कर दीजिए। उसके बाद में सभी का टोटल यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर इसमें से अगर कुछ भी चेंजिंग हम करेंगे, अब मान लीजिए मैं यहाँ पर 120 करता हूँ तो यहाँ से देख रहे हो सौ रुपये का फर्क पड़ा सीधा सौ रुपये का, और यहाँ पे पहले बारह छः सौ चौदह था, अब बारह पाँच सौ चौदह हो गया है। वापस दो सौ बीस करता हूँ तो आप यहाँ पे देख रहे हो बारह छः सौ चौदह हो गया, ये यहाँ पर बारह छः सौ चौदह। तो इस तरीके से हम अलग अलग सेल के अंदर अगर हमारा अलग अलग डाटा पड़ा है तो वहां से इनको भी हम कलेक्ट करके इनका टोटल लगा सकते हैं। तो वापस इसको मैं यहाँ से करता हूँ डिलीट, और अब हम बात करते हैं माइनस के फॉर्मूले की, क्योंकि अभी हमने जो फॉर्मूला किया वो जोड़ करने का है। अगर अब मान लीजिए जैसे यहाँ पर हमारे पास आ रही है सेल 2019 की और सेल 2020 की, और यहाँ पर इनका टोटल टर्नओवर आ रहा है 10,000 और 20,000 जुड़ के। अगर यहाँ पर हमें कह दिए भी आपको 2020 की सेल में से 2019 की सेल को माइनस करना है और सभी को करना है, तो इसके लिए हम फॉर्मूला या क्या यूज करेंगे, यहाँ पर हम करेंगे इक्वल का निशान दबाएंगे, उसके बाद आप चाहो तो टाइप कर सकते हो बराबर सम ब्रैकेट ओपन। उसके बाद में आपसे बोला जा रहा है भी 2020 की सेल में से 2019 की सेल को माइनस करना है, तो आप सिंपल 2020 के पहले कॉलम पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद अब माइनस करने के लिए बोला जा रहा है तो आप माइनस का निशान दबाएंगे और उसके बाद में इस 2019 के वाले सेल पे क्लिक करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये 10,000 आ गया। अब सभी के लिए बोला तो आपने एक फॉर्मूला यूज कर लिया, तो उसके बाद आप देख रहे हो जैसे हम करेंगे तो इस सेल के बिल्कुल एक कोने के अंदर ये इस टाइप का निशान आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ से करके लगे तो आपको इस टाइप का ये प्लस का निशान बन जाएगा और वहां से ड्रैग करते हुए इसको नीचे तक खींच दीजिए, तो ये सभी फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई हो गया। अब मान लीजिए अभी आपको मैं कुछ चेंजिंग डाटा करते हैं। मान लीजिए मेरे पास 2019 में जो सेल है वो है पचास रुपये की और 2020 में सेल है वो दो सौ रुपये की है। तो अभी आप देख रहे हो अगर 200 में से 50 हम माइनस कर रहे हैं तो 150 आ गया। इस तरह से अगर 2019 में सेल है 200 की और 2020 में सेल पचास रुपए की, तो 150 यहाँ पर आप देख रहे हो ये माइनस में हो जाएगा। यानी कि अब 2000 इसके अगर मतलब रिजल्ट के अनुसार अगर देखें तो 150 रुपए की जो सेल है वो आपकी 2020 में कम हुई है बजाय 2019 के। तो इस तरीके से हम माइनस का भी यूज कर सकते हैं। इस तरीके से हम तीसरा फॉर्मूला यूज करते हैं मल्टीप्लाई का, यानी कि गुणा करना। तो अब गुणा करने के लिए सिंपल सेम वही फॉर्मूला हम यूज करते हैं। इसको एक बार मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब मान लीजिए जैसे कोई फर्स्ट यहाँ पर हमारे पास कोई डाटा है, मान लीजिए यहाँ पर 50 है और यहाँ पर भी 50 है। अब इसको हमें मल्टीप्लाई करना है। अब मल्टीप्लाई करने के लिए आप इक्वल, आप सम लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको इस 50 से इस 50 से गुणा करना है तो आप इस 50 पे क्लिक कर दीजिए, इसकी सेल की रेंज आ जाएगी F19। अब उसके बाद में आपको ये जो हमारा न्यूमेरिक की कीपैड होता है उसके ऊपर 9 के ऊपर जो स्टार का बटन होता है वो हमारा मल्टीप्लाई का निशान यूज होता है। जैसे इस तरीके से अब ये जो स्टार वाला जो है ये गुणा का कॉलम होता है, निशान होता है, इनटू, उसके बाद में इस पे हम गुणा करेंगे, क्लिक करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये 2500 आ जाएगा। अब यहाँ पर हम लिखेंगे 20, यहाँ पर हम लिखेंगे 3, तो 20 या 60 यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा।
यहाँ पर अगर हम लिखेंगे पाँच, यहाँ पर हम लिखेंगे तीन, तो पाँच या पंद्रह। अब इसका रिजल्ट भी आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक आता रहेगा। केवल आपको फॉर्मूले वाले कॉलम को बारी बारी फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, आप अपने सेल में जो डाटा आपका है उसको चेंज कर दीजिए। अब मान लीजिए जैसे मैं तीन इंटू तीन करेंगे तो तीन तिया नौ आ जाएगा। आपको हम इसको हम जूम करते हैं अच्छी तरीके से पता चल जाएगा। अभी आप देख रहे हो, अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ बारह, बारह, बारह इंटू तीन हो रहा है तो छत्तीस हो जाएगा। अगर बारह इंटू बारह हो रहा है तो एक सौ चौवालीस ऑटोमेटिक हो जाएगा। हमने फॉर्मूला क्या यूज किया आप वो भी यहाँ पर देख सकते हो इस फॉर्मूला बार में, यानी कि एफ उन्नीस को ए उन्नीस से मल्टीप्लाई हो रहा है। अब ये इसका एफ कॉलम है और ये उन्नीस कॉलम है। इस तरीके से मल्टीप्लाई का भी यूज कर सकते हैं। और उसके बाद में हमारी बारी आती है डिवाइडेशन यानी कि भाग करने के। भाग करने का मतलब अब जैसे यहाँ पर हमारे पास कुछ संख्या लिखी है पच्चीस और यहाँ पर लिखा हुआ पाँच। अब इसमें से भाग करना है, इसका रिजल्ट क्या आना चाहिए इक्वल। अब पच्चीस में से पाँच का भाग देना है तो सबसे पहले आप पच्चीस वाले सेल पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में भाग का निशान जो आठ के ऊपर होता है इस टाइप का स्लैश का निशान, इसको आपको यूज करना है। और एक आपको इस तरीके से मिलेगा, ये आपको यूज नहीं करना है, ये वाला यूज नहीं करना है, आपको करना है ये वाला। और उसके बाद में आपको फाइव पे क्लिक कर देना है तो इसका रिजल्ट ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर कोई मैं संख्या चेंज करता हूँ, तीन करता हूँ, तो इसकी संख्या भी आठ पॉइंट तैंतीस आ जाएगा। अब यहाँ पर काफ़ी संख्या ज़्यादा आ रही है, आपको दो डिजिट के साथ चाहिए तो आप इसको यहाँ से डिक्रीज भी हम कर सकते हैं, आठ पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा। चार अगर हम करेंगे तो छः पॉइंट पच्चीस आएगा, दो करेंगे तो साढ़े बारह आएगा, एक करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको जो भी किए आप सिंपल बराबर लिख के सम लिखोगे तो हालांकि आप कोई लॉन्ग में अगर आपको सीक्वेंस के अंदर टोटल करना तो बराबर सम आपको पूरा लिखना पड़ेगा। केवल जो सिंगल हमने यूज कर रहे हैं इक्वल का निशान, जैसे कि हमने इक्वल पच्चीस इंटू और वन पे हमने क्लिक किया है, तो ये सिर्फ दो सेल के अंदर टोटल करना, जोड़ करना, गुणा करना, माइनस करना, ये इसके लिए यूज होता है। लॉन्ग के लिए आपको बराबर सम लिखना पड़ता है। तो दोस्तों ये तो था स्टार्टिंग का बेसिक फॉर्मूले, जोड़ गुणा घटावा, ये तो आपको हर हालात में आने ही चाहिए। तो अब बात करते हैं फिल्टर लगाना। दोस्तों फिल्टर लगाने के लिए मतलब क्या हो गया, अब जैसे हमारे पास यहाँ पर ये एक टेबल है, अब इस टेबल पर आपको फॉर्मूला लगाने के लिए ये बात बोल दी जाए कि जैसे हमारे पास सेल्समैन है, अलग अलग सेल्समैन है, अगर इसमें से अगर आपकी रिपोर्ट देखने के बोल दिया जाए भी आप हमें भी राम कुमार के टोटल जो सेल इसने करी है उसका रिकॉर्ड हमें केवल देखना, बाकी को हाइड करना है। तो दोस्तों जो आपने हेडिंग ऊपर बना रखी है, सबसे पहले आप इन हेडिंग को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिटिंग का, और एडिटिंग के अंदर आपको शॉर्ट एंड फिल्टर ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर जाएंगे, शॉर्ट एंड फिल्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फिल्टर आपको ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप फिल्टर पे यूज करेंगे तो आप देख रहे हो आपकी जो हेडिंग है उस पर यहाँ पे सिर्फ ये ड्रॉप डाउन के निशान बन जाएंगे फिल्टर के। अब यहाँ पर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो सारे एम्प्लॉय की सेल्समैन की लिस्ट आपको दिखेगी। आपको केवल एक का ही देखना है तो आप सबसे पहले सभी को अनटिक कर दीजिए, सेलेक्ट ऑल से हटा दीजिए। उसके बाद में जो भी रिकॉर्ड आपको देखना, मान लीजिए आपको प्रवीण का रिकॉर्ड देखना है तो आप प्रवीण पे सिंपल क्लिक कर दीजिए।
और बाकी सभी को आपको अनटिक रखना है और उसके बाद में करना है यहाँ से इसको ओके, अनटिक किया, प्रवीण को रिकॉर्ड किया और ओके किया। तो आप देख रहे हो इसमें केवल प्रवीण का रिकॉर्ड ही आपको शो होगा, बाकी जो रिकॉर्ड है वो हाइड हो गया है। इस तरीके से अगर आप दो का साथ देखना चाहो तो दो का देख सकते हो। आप इसके अंदर सुमित का और प्रवीण का देखना चाहो तो आप दोनों को टिक कर दीजिए, केवल सुमित और प्रवीण के रिकॉर्ड ही आपको यहाँ पर शो होंगे। तो इस तरीके से अगर आपको ये बात देखनी हो, अभी जो हमने फिल्टर रेंज हमने लगा रखी है वो कौन से हेडिंग पे लगा रखी है, अब आपको ये बात देखनी हो तो सबसे पहले आपको यहीं से पता चल जाएगा। आप देख रहे हो अभी सेल्समैन का जो यहाँ पर फिल्टर लगा हुआ है और यहाँ पर ड्रॉप डाउन के साथ में आपको ये फिल्टर का निशान भी नजर आ रहा है। और बाकी अगर आप यहाँ पर इसकी जो अलग रेंज देखोगे तो सभी पर यहाँ पर केवल ड्रॉप डाउन के निशान ही है, तो इस तरीके का फिल्टर का निशान नहीं है। तो इसका मतलब जो फिल्टर वाला ऑप्शन है वो अपने इस हेडिंग पे यूज किया हुआ है। वापस सेलेक्ट ऑल करेंगे, ओके कर देंगे। अगर इसके बाद आपसे ये बोला दिए भी आपको केवल इलेक्ट्रॉनिक्स की सेल देखनी है तो यहाँ से आप डिपार्टमेंट पे आइए और इसमें से सभी को अनटिक कर दीजिए और केवल इलेक्ट्रॉनिक्स को सिलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। इसमें केवल आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के ही रिकॉर्ड सारे दिखेंगे, आप सेल्समैन भी दिखेंगे। और अगर आप दोनों चीजें देखना चाहो भी आपको इलेक्ट्रॉनिक्स तो देखनी है लेकिन केवल राजू का रिकॉर्ड देखना है तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से केवल आप राजू को सिलेक्ट कर लीजिए, तो इसमें राजू आएगा और इलेक्ट्रॉनिक्स दो ही आपको दिखेंगे। अब यानी कि हमने केवल दो ऑप्शन के ऊपर फिल्टर लगा रखा है, डिपार्टमेंट पर भी है और सेल्समैन पर भी है। तो हमको सबसे पहले सेल्समैन को सिलेक्ट ऑल कर लेंगे, सारा रिकॉर्ड देखने के लिए वापस डिपार्टमेंट पर आएंगे और उसके बाद में इसको भी सिलेक्ट कर देंगे, तो सारा रिकॉर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। अगर इसमें से आपको ये देखना चाहिए भी 2019 के अंदर सबसे हाईएस्ट सेल किसकी है, तो भी आप इसमें से 2019 के फिल्टर पर आपको क्लिक करना है और जो सबसे कम होती है वो ऊपर होती है और जो बिल्कुल हाईएस्ट रेंज होती है वो बिल्कुल लास्ट में शो होती है। तो सिलेक्ट ऑल कीजिए, हाईएस्ट आपके पास यही है सेवन नाइन यानी कि उन्यासी हज़ार आठ सौ पचपन, इसको सिलेक्ट कर दीजिएगा और उसके बाद में इसको ओके कर दीजिएगा। तो हाईएस्ट सेल आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स की है और प्रवीण ने करी है। तो इस तरीके से आप इसमें सभी के अंदर फिल्टर आप यूज कर सकते हो। अगर आप फिल्टर को हटाना चाहो तो वापस आप शॉर्ट एंड फिल्टर पे जाइए और इसको फिल्टर पे क्लिक कर दीजिए, सारा फिल्टर आपका हट जाएगा। तो दोस्तों ये भी था एक नॉर्मल सा फॉर्मूला फिल्टर लगाने का। अब उसके बाद में बारी आती है एवरेज निकालने की। दोस्तों एवरेज निकालने का मतलब क्या हो गया भी जैसे आपने पूरे महीने बारह महीने के अंदर सेल करी है, पर मंथ की आपके पास एवरेज क्या आ रही है, तो ये सारा रिकॉर्ड देखने के लिए आप यूज कर सकते हो। अब जैसे कि हम एक कोई रिकॉर्ड लेते हैं इसमें से, अब जैसे हमारे पास ये फर्नीचर है, अब ये फर्नीचर के अंदर हमारी जो 2019 में जो टोटल सेल हुई थी अगर हम फर्नीचर फर्नीचर की अगर टोटल कर लें और सुमित कुमार के रिकॉर्ड को देखें तो सुमित कुमार ने फर्नीचर के अंदर तेईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये का टर्नओवर किया था, यानी कि सेल करी थी। ये पूरे साल की बारह महीने की है। अगर एवरेजली अगर बात करें भी पर मंथ की सेल फिर क्या हुई, तो हम क्या करेंगे, इसको हम डिवाइडेशन करेंगे। तो सिंपल फॉर्मूला लगाने के लिए हम इस इक्वल का निशान दबाएंगे और यहाँ पर इस तेईस हज़ार आठ सौ पचास पर हम क्लिक कर देंगे, यानी कि इसकी रेंज भी आप लिख सकते हो डी फाइव, और उसके बाद डिवाइडेशन करेंगे हम बारह, क्योंकि अब ये जो सेल आ रही है पूरे बारह महीने की सेल है और हमें एक महीने की सेल चाहिए तो हम डिवाइडेशन बारह कर देंगे। इंटर प्रेस करेंगे तो अब इंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट आएगा, यानी कि उन्नीस सौ सत्तासी रुपये और पचास पैसे पर मंथ की सेल की एवरेज आ रही है। हमने एक कोई एक महीने की कोई फिक्स नहीं है, अभी उन्नीस सौ सत्तासी रुपये पचास पैसे पर मंथ ही है, एवरेज हमने निकाली है। अब एवरेज अगर हम सिंपल एक रिकॉर्ड यहाँ पर हम लेते हैं, अब मान लीजिए आपकी पूरे मंथ के साल के अंदर आपने पचपन हज़ार रुपये की सेल करी है, ये पूरे बारह महीने की। अगर हम एक मंथ की एवरेज निकालेंगे तो डिवाइडेशन इक्वल का निशान दबाएंगे और उसके बाद में पचपन हज़ार के सेल पर हम क्लिक करेंगे, यानी कि ई उन्नीस आ जाएगा ऑटोमेटिक, और उसके बाद में डिवाइडेशन बारह, तो यानी कि पैंतालीस सौ तिरासी रुपये और तैंतीस पैसे पर मंथ की एवरेज है। अगर यहाँ पर हम कर दें भी चौबीस हज़ार रुपये, तो चौबीस हज़ार का मतलब दो हज़ार रुपये पर मंथ की आपकी एवरेज आ रही है। तो एवरेज के लिए हम सिंपल जितना भी डिवाइडेशन करनी हो, जैसे कि हम कोई रिजल्ट अगर हम निकालना हो, मान लीजिए कोई छह सौ नंबर को आपका टोटल एग्जाम है, उसमें से आपने तीन सौ नंबर ले लिए, तो क्या परसेंटेज है आपकी फिफ्टी परसेंट, यानी कि पचास परसेंट एवरेज है। तो इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपके छह सौ नंबर हैं और उसके बाद में मान लीजिए आपने तीन सौ नंबर से जो प्राप्त आपने करे हैं, तो अगर इसमें से अगर हम परसेंटेज देखें भी कितने परसेंटेज आपने किए हैं, तो इक्वल का निशान दबाएंगे हम और उसके बाद में कितने मार्क्स आपने लिए हैं और किसने में से लिए हैं, हम इसको यहाँ से हम करेंगे परसेंटेज। यहाँ से आप परसेंटेज लगाओ तो यहाँ से आप परसेंटेज कर भी सकते हो इसमें से आके यहाँ से, अदरवाइज यहाँ पर आपको परसेंटेज का ऑप्शन भी मिल जाएगा, यहाँ पर आप डायरेक्टली इस पर भी क्लिक कर सकते हो। यानी कि पचास परसेंट हमें ऑब्जेक्ट किया, मार्क हमने लिए हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि छह सौ नंबर का पेपर है और तीन सौ आपने लिए तो पचास परसेंट अगर छह सौ का है और आपने चार सौ लिए हैं तो इसका मतलब आपने सिक्सटी सेवन परसेंट मार्क प्राप्त किए हैं। छह सौ में से पाँच सौ लिए हैं तो इसका बाद एट्टी थ्री आपने परसेंट लिए हैं। और इस तरीके से अगर आपने छह सौ में से छह सौ नंबर आपने लिए हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके मार्क्स आएंगे। तो इस तरीके से हम एवरेज का, परसेंटेज का फॉर्मूला भी आपको यूज करना आना चाहिए। और उसके बाद में बारी आती है वी लुकअप की। ये थोड़ा सा एक एडवांस फॉर्मूले की कैटेगरी में आता है वी लुकअप का। दोस्तों वी लुकअप का भी मतलब क्या होता है भी बड़े से बड़े डाटा को एक शॉर्ट रूप में देखने के लिए। हम एक छोटा सा एग्जांपल हम यही लेते हैं। अब हम थोड़ा सा इसको विड्थ को बड़ा करते हैं।
अब जैसे हमारे पास ये कॉलम है, अगर इस कॉलम को अगर हम यहाँ पर लिखना चाहें भी हमें पर्टिकुलर हर एम्प्लॉय की सेल हमें यहाँ पर नजर आनी चाहिए, 2019 की भी और 2020 की। तो हम यहाँ पे एक बार हेडिंग बना लेते हैं 2019 की सेल और 2020 की सेल, और यहाँ पर हमारे नाम रहेंगे सेल्समैन। इसको भी हम एक बार थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, यहाँ से इसको इसकी फॉर्मेटिंग कर लेंगे। अब सेल्समैन हम एक बार नाम लिख लिया हमने राजू, यानी कि अब हमें यहाँ पे पता होना चाहिए, ऑटोमेटिक आना चाहिए भी राजू की सेल 2019 में क्या थी और 2020 में क्या थी। अब यहाँ पर आपको वी लुकअप का फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो वी लुकअप का फॉर्मूला यूज करने के लिए आपको इक्वल का निशान दबाना है, फिर यहाँ पर टाइप करना है आपको वी लुकअप। जैसे वी एल ओ को लिखा आपको वी लुकअप ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद में वी लुकअप के पास जैसे आप वी लुकअप करोगे तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा लुकअप वैल्यू, भी कौन सी लुकअप वैल्यू आपको यहाँ से उठानी है, तो आपको सेल्समैन के अनुसार उठानी है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। आप यहाँ पर सिंपल कोमा लगाइए और उसके बाद में ये कह रहा है आपको टेबल एरे। अब टेबल एरे का मतलब आ गया भी, अब ये कह रहा है भी राजू तार के राजू है क्या, क्या दिखाऊं राजू को मैं, तो हम ये चीज चाहें भी राजू की जो एरे की जो टेबल वैल्यू है वो सारी हमारी यहाँ से आनी चाहिए, इसमें से रिकॉर्ड कुछ भी हो सकता है। उसके बाद में कह रहे भी आपने सारा रिकॉर्ड तो बता दिया, इस रिकॉर्ड में तो बहुत कुछ है, अब इस रिकॉर्ड में से मैं क्या दिखाऊं, तो हमें यहाँ पर चाहिए भी 2019 की सेल है जो हमें दिखाए। अब ये 2019 का कॉलम कौन सा आ गया, ये वाला। अब ये हमें देखना है भी जो हमारा सेल्समैन का जो रिकॉर्ड है उसके कितने नंबर के कॉलम पे आता है। अब एक नंबर कॉलम तो हमारा सेल्समैन वाला तो हो ही गया, उसके बाद में दो नंबर कॉलम हो गया हमारे डिपार्टमेंट का, और तीन नंबर कॉलम हो गया 2019 की सेल का, यानी कि अब तीन नंबर कॉलम है ये, तो हम यहाँ पर कोमा में लिखेंगे लगा के तीन। उसके बाद फिर हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे और उसके बाद में हमारी वैल्यू आनी चाहिए बिल्कुल एडजस्ट, जितना 2019 की सेल है उतनी वैल्यू आनी चाहिए। तो हम यहाँ पर इसको कर देंगे जीरो और एंटर प्रेस करेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख रहे हो इसकी तैंतीस हजार आठ सौ ग्यारह रुपए की सेल 2019 में है, तो आपको यहाँ से भी पता चल जाएगी राजू की जो सेल है 2019 में तैंतीस हजार आठ सौ ग्यारह रुपए की है। इस तरीके से 2020 में कितने की है वो भी हम देखेंगे, सेम वही फॉर्मूला यूज करेंगे, बराबर वी लुकअप और वापस इसकी सेल की रेंज देंगे हम, इस पे क्लिक करेंगे, वापस हम कोमा हम लगाएंगे, कोमा लगाने के ए टेबल हम ये पूरा टेबल यहाँ पे इसको रिकॉर्ड का बताएंगे और उसका रिकॉर्ड बताने के बाद कौन से कॉलम में हमें रिकॉर्ड चाहिए। अब ये 2020 का कॉलम चार नंबर रिकॉर्ड में है, चार नंबर कॉलम में है, तो अब यहाँ पर हम कॉलम नंबर करेंगे चार और उसके बाद में जीरो। अब जीरो का मतलब हो गया भी एग्जैक्ट वैल्यू आनी चाहिए, कोई ऊपर भी नहीं होना चाहिए नीचे भी नहीं होना चाहिए। एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो इकतीस हजार पाँच सौ बासठ रुपए की सेल आ गई। अब यहाँ पर अगर हम कोई और नाम लिखते हैं, जैसे कि विवेक हम लिखते हैं, विवेक। जैसे आप विवेक लिखोगे तो अभी आप देख रहे हो जो विवेक की जो सेल है अब इसके अंदर आ नहीं रही है। अब न आने का कारण, अब इसमें आपका स्पेलिंग का मिस्टेक भी हो सकता है। तो इसमें अब क्या बताओगे, अगर आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक करी है, अगर आपने कोई स्पेस दे दी है तो ये एरर दिखाएगा। तो अब आपके अंदर देखो, अब इस हमने अभी जो यहाँ पर जो रिकॉर्ड जो लिया था वो केवल राजू का लिया था। अगर आप चाहते हो भी आपको यहाँ पर ये बारी बारी से नाम न लिखना पड़े तो आप यहाँ पर क्या करोगे, ड्रॉप डाउन की लिस्ट तैयार कर दो। इसमें हम बोलते हैं इसको डेटा वैलिडेशन। तो डेटा वैलिडेशन के लिए आप इस पर क्लिक करना है और उसके बाद में आपको जाना है डेटा पे, और डेटा पे जाने के बाद यहाँ पर मिलेगा आपको ऑप्शन डेटा वैलिडेशन का, और वो डेटा डेटा वैलिडेशन में डेटा वैलिडेशन, और यहाँ पर आपको एनीवेयर में सिलेक्ट करना है लिस्ट। और लिस्ट में आने के बाद यहाँ पर आपको इस सोर्स पे क्लिक करना है और इस सोर्स में से आपको ये सारा नाम यहाँ से सिलेक्ट कर देना है और ओके कर देना है। अब इसमें क्या हो जाएगा, सारा का सारा नाम आपका रिकॉर्ड आ जाएगा। जैसे अजय कुमार आ गया, सुमित कुमार क्लिक करोगे सुमित कुमार का नाम भी आ जाएगा, विवेक क्लिक करोगे तो अब विवेक की भी आपकी सारी टोटल सेल आ जाएगी। अब देखो पैंतालीस हज़ार दो सौ दस रुपये की दो हज़ार उन्नीस की सेल है, तो आपको यहाँ पर भी पैंतालीस हज़ार दो सौ दस रुपये की सेल है। तो क्योंकि यहाँ पर अगर आप बारी बारी नाम लिखोगे, नाम के अंदर कोई मिस्टेक होगी, स्पेस आपने ज़्यादा दे दिया तो यहाँ पर एरर दिखाएगा। इससे अच्छा है यहाँ पर हम ड्रॉप डाउन लगा सकते हैं। प्रवीण क्लिक करेंगे तो प्रवीण की जो उन्नीस बीस की सेल आ सकती है। तो इस तरीके से ये मैंने बेसिक आपको वी लुकअप बताया। एडवांस लेवल के फॉर्मूले भी हम बात करेंगे, केवल आज की इस वीडियो में हम बेसिक फॉर्मूले जो आपको सिंपल आने चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों बात आती है Pivot Table और Pivot Chart के बारे में, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के इंसर्ट इस मेन्यू में, और यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं दोनों ऑप्शन Pivot Table और Pivot Chart का। तो दोस्तों ये Pivot Table और Pivot Chart के बारे में मैंने इन पे स्पेशल वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो आपको इन वीडियो को जाके जरूर देखना। इन दोनों वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी इनका लिंक मिल जाएगा। तो ये आपको Pivot Table का वीडियो मिलेगा इसमें और यहाँ पर आपको Pivot Chart का, क्योंकि अगर ये सारी बातें हम इसी वीडियो में करेंगे तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो सकती है। तो आप इन दोनों का स्पेशल वीडियो मैंने बनाया, दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, तो प्लीज़ आप वहाँ से इनको लिंक पे जाइए, क्लिक कीजिए और वीडियो को आराम से अच्छे तरीके से समझिए। तो दोस्तों ये थे आज की इस वीडियो में कुछ बेसिक फॉर्मूले जो आपको हर हालात में आने चाहिए। अगर आप एक ऑफिस में अच्छी जॉब जाना चाहते हो, जल्दी प्रमोशन चाहते हो, तो आपको ये बेसिक फॉर्मूले आने भी चाहिए। दोस्तों हम इस एक्सेल सीरीज में इस बेसिक फॉर्मूले के साथ साथ हम एडवांस फॉर्मूलों के भी बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। दोस्तों अगर आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ वो भी कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली हर वीडियो को आप अच्छे तरीके से देख सको। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।